नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC से महत्वपूर्ण सूचनाओं के साथ आप सभी के बीच में उपस्थित हूँ। इसमें कई भर्तियों को लेकर के बात करेंगे। सितंबर में होने वाली पीईटी परीक्षा को स्थगित करने के पीछे का कारण स्पष्ट समझ में तो नहीं आ पाया था, लेकिन जितनी जानकारी हमें प्राप्त हुई थी उसके अनुसार जितने भी पुरानी भर्तियों के रिजल्ट आने हैं या फिर जिन जो पुरानी भर्तियां हैं जिनकी परीक्षाएं अभी हाल ही में हुई थी, जैसे आपका असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन का हो गया, एएसओ का हो गया, तो इन सभी भर्तियों के रिजल्ट पर काम होंगे। लेकिन एक रिजल्ट यहाँ पर देखिए लिखने से छूट गया है, UDA, LDA और सप्लाई इंस्पेक्टर वाला। इस भर्ती का रिजल्ट बहुत जल्द आएगा और 99% चांस है कि इस भर्ती का जो रिजल्ट है सितंबर में आ जाएगा। एक परसेंट है कि थोड़ा सा लेट करें, क्योंकि ये UPSSSC आयोग अपने स्टाफ के लिए भर्ती कर रहे हैं, UDA और LDA वाली, और स्टाफ की कमी से जूझ रहे हैं आयोग लगातार। तो ऐसे में इस भर्ती का जो रिजल्ट है अगले महीने में आने के शत प्रतिशत भी चांस है, लेकिन 99% तक है कि ये रिजल्ट आपका आ जाएगा। बाकी की जो रिजल्ट है, सहायक सांख्यिकी अधिकारी वाला, जूनियर असिस्टेंट JE 2016, Lower 2019 और सहायक बोरिंग टेक्नीशियन वाला। इसमें आप देखेंगे कल आयोग पर आयोग पर देखिए हर दिन किसी न किसी भर्ती के अभ्यर्थी पहुंचे हुए रहते हैं, सबकी अपनी समस्याएं हैं। आयोग किन भर्तियों पर काम कर रहे हैं एग्जैक्टली ये भी पता नहीं चल पाता है। कब किसका कार्य रोक करके दूसरा कार्य शुरू कर देते हैं, कब किसका कार्य ठंडे बस्ते में चला जाता है, कुछ पता नहीं चल पाता है। जूनियर असिस्टेंट 2019 का परिणाम बहुत पहले आपको सूचना दी गई थी कि इसके डाटा फीडिंग का काम शुरू हो चुका है, फिर अचानक से इसके डाटा फीडिंग का काम जो है रोक दिया गया और अभी तक आप देखेंगे तो इसके जो फाइनल रिजल्ट आने की जो संभावना है या उसकी जो कंफर्म डेट है उसको लेकर के आयोग में धरना प्रदर्शन किया गया है कल की डेट में। परीक्षा परिणाम घोषित करके भर्ती प्रक्रिया पूरी किए जाने की मांग को लेकर सोमवार को सहायक सांख्यिकी व शोध अधिकारी भर्ती परीक्षा के भर्ती के 2019 के अभ्यर्थियों ने पिकअप भवन स्थित उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों का कहना था कि विज्ञापन निकले तीन वर्ष हो गए हैं, 2019 की भर्ती है, परीक्षा 22 मई को कराई गई थी, इसकी बहुत लेट से परीक्षा इसकी हुई थी और इसका जो इसकी जो प्रक्रिया है पूरी नहीं हो पाई है। अभी इसकी आंसर की ऑफिशियल तो आ गई थी, लेकिन आगे जो है रिवाइज्ड आंसर की और रिजल्ट ये सभी करके फिर उसके बाद जो है भर्ती को पूरी भी करें जल्द से जल्द, क्योंकि ऑलरेडी जो है भर्ती में अभ्यर्थी तीन साल से वेट कर रहे हैं, तीन साल से भी ज़्यादा समय से। अभ्यर्थी प्रवीण मौर्य का कहना था कि आयोग जल्द परिणाम जारी करे और नियुक्ति प्रदान करे। यह भर्ती स्वास्थ्य विभाग के तहत की गई है। दूसरा आप देखेंगे कनिष्ठ सहायक जूनियर असिस्टेंट 2019 के रिजल्ट को लेकर के भी कल अभ्यर्थी, हमने आपको पहले सूचना भी दी थी और कल ही कल की डेट में ही अकाउंटेंट की जो नई भर्ती आने वाली है उसको लेकर के भी अभ्यर्थी गए हुए थे। अकाउंट के अकाउंटेंट की जो नई भर्ती है, एक तो एजीटीए की भर्ती के विज्ञापन को लेकर के कुछ दिन पहले धरना दिया गया था आयोग पर, तो ये बताया गया था कि एजीटीए की जो भर्ती है इसी महीने के लास्ट तक या फिर सितंबर के 10 सितंबर के पहले पहले विज्ञापन आ जाएगा।
पूरे मतलब पूरा प्रयास किया जाएगा आयोग की तरफ से। कल अकाउंटेंट की भर्ती को लेकर के भी आश्वासन मिला है, लेकिन कोई कंफर्म डेट नहीं बताया गया है। पीईटी 2021 से ही इन भर्तियों के विज्ञापन आने हैं। जूनियर असिस्टेंट 2019 की भर्ती भी पुरानी भर्ती है, सब कुछ इसमें क्लियर हो चुका है, केवल और केवल फाइनल यहाँ पर रिजल्ट डिक्लेयर करके ज्वाइनिंग करवानी है। तो यहाँ पर देखेंगे जूनियर असिस्टेंट 2019 की भी जो अभ्यर्थी है, कल धरना उन्होंने दिया और साढ़े तीन वर्ष से भर्ती ये लटकी पड़ी है। इसी के साथ लोअर को लेकर के भी कुछ दिन पहले धरना दिया गया था। जिस दिन लोअर का धरना था उसी दिन ए जी टी ए वालों का भी धरना था। तो लोअर के रिजल्ट को लेकर के सितंबर बोला गया है। सितंबर से पहले इस महीने में तो कोई भी उम्मीद नहीं है। इस महीने में जो रिजल्ट आ सकता है या फिर आने की प्रबल चांस है वो है आपका जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिजल्ट और जेई 2016 का रिजल्ट। इसमें भी हो सकता है कि जूनियर असिस्टेंट का रिजल्ट पहले डिक्लेयर किया जाए। जितने भी सहायक बोरिंग टेक्नीशियन की अभ्यर्थी हैं, आप सभी को बता दें कि अभी आपके रिजल्ट में समय लगेगा। अभी तो आपका ऑफिशियल आंसर की ही काफ़ी समय के बाद जारी हुआ था, काफ़ी लेट जारी हुआ था और उसी दिन एक भर्ती का और भी ऑफिशियल आंसर की घोषित किया गया था। तो अभी आपके रिजल्ट में आने में समय लगेगा। सितंबर तक आपका जो रिजल्ट है आने के चांस बहुत कम है। आपका रिजल्ट या तो अक्टूबर तक या फिर नवंबर तक भी जा सकता है और लगभग नवंबर के आसपास तक ही जो लेखपाल की भर्ती परीक्षा हुई है इसका भी रिजल्ट आने के चांस है। असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन में देखिए ये भर्ती पुरानी है आपकी, ये भर्ती भी शायद 2019 की ही भर्ती है सहायक बोरिंग टेक्नीशियन वाला। तो इस भर्ती के भी अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं कि भर्ती पूरी हो। तो बस वही है कि आप सभी भी प्रयास करते रहिए अपने स्तर से आयोग में जा कर के कि सर रिजल्ट जल्द से दे करके हम सब की भी ज्वाइनिंग जो आगे की प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसको कंप्लीट करवाया जाए, भर्ती को पूरी करवाया जाए। चूँकि देखिए यहाँ पर थोड़ा सा उम्मीद आप सितंबर में इसलिए रख सकते हैं रिजल्ट को लेकर के, क्योंकि आप देखेंगे कि यूपी पीईटी का एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिया गया है। अगस्त में दो रिजल्ट देने हैं आयोग को, हो सकता है कि दोनों दे दें, हो सकता है किसी और भी रिजल्ट पर काम शुरू हो जाए। सितंबर में लोअर का रिजल्ट हो गया, एएसओ का रिजल्ट और इसके अलावा असिस्टेंट बोरिंग टेक्नीशियन का रिजल्ट भी संभावित है। उम्मीद कर सकते हैं, कोशिश करेंगे तो आयोग दे भी सकता है, आयोग के ऊपर है। लेकिन लोअर और UDA LDA एसआई वाली ये दो रिजल्ट तो हंड्रेड परसेंट आने हैं सितंबर में। इसके अलावा और भी जो पुरानी भर्तियों के रिजल्ट है, चूँकि आयोग हमने आपको बताया कि रिजल्ट जो एग्ज़ाम डेट है पीईटी वाली उसको भी पोस्टपोन किया गया है। तो सितंबर में ज़्यादा से ज़्यादा जो रिजल्ट है वो घोषित करने का प्लान है आयोग का कि अधिक से अधिक जो है रिजल्ट घोषित करके उस भर्ती को कंप्लीट कर लिया जाए, ताकि फिर आगे हम लोग पीईटी करवाएं तो उससे फिर जो है नए भर्तियों को हम लोग पूरा करें। कुछ भर्तियों के विज्ञापन भी आएंगे और आगे की जो भर्तियां आएंगी वो भी पीईटी 2022 से आएंगी। पुरानी भर्तियां जो पीईटी 2021 वाली है उनको भी पूरी करवाना है, जैसे लेखपाल हो गया या फिर जो भर्ती के विज्ञापन भी आएंगे, एक आईटीआई अनुदेशक की भी परीक्षा करवानी है। तो कुल मिलाकर के आप सभी के लिए बस इतना बताना चाहूँगा कि आप सभी का जो रिजल्ट है जल्द आएगा, बाकी हमें अपने स्तर से कोशिश करते रहना है।
और जो भी हमने आपको एक्सपेक्टेड डेट बताया है उसी के आसपास आप सभी का फाइनल जो रिजल्ट है आ सकता है। इसके बाद देखिए एएनएम भर्ती 9212 का रिजल्ट आने के बाद से लगातार जो है जहां कुछ अभ्यर्थियों में बहुत खुशखबरी, उनके परिवार में उनके जीवन में खुशियां आ गई, कुछ अभ्यर्थियों के रिजल्ट तो आ गए, फाइनल सेलेक्ट लिस्ट में उनका रोल नंबर है, लेकिन उसमें प्रोविजनल और विद हेल्ड लगा होने की वजह से वे अभ्यर्थी परेशान है कि हम लोगों का जो मामला है या तो इसको लेकर के आयोग से कोई नोटिस आए, हमें पता चले कि क्या कमी है, उसमें आगे क्या हो सकता है। और जो बिल्कुल जिनके रोल नंबर सही है, मतलब जिनका बिल्कुल सही है सेलेक्ट लिस्ट में, उन लोगों के जो आगे की प्रोसेस है वो भी जल्द होने वाली है, मतलब ज्वाइनिंग की प्रोसेस। बाकी प्रोविजनल वाले में और विद हेल्ड वाले में थोड़ा सा समय लगना है। इसके अलावा जो शेष अभ्यर्थी जिनके नंबर तो वो बता रहे हैं कि ज़्यादा है, लेकिन हमारा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, उसको लेकर के आप देखेंगे कल लखनऊ में भी सब लोग गए हुए थे। हालांकि आज न्यूज़पेपर में तो कहीं पर दिया नहीं है उसको लेकर के, लेकिन वहाँ से जो है बहुत ज़्यादा उनको उम्मीदें देखने को नहीं मिल रही है आयोग पर। पूरा दिन भर वे लोग आयोग पर हैं। कल देर शाम को रात तक, रात में वो लोग वहाँ से निकले हैं घर के लिए। इसी तरह से कुछ एएनएम बहनें हैं जिनके जिन जिनका जो रजिस्ट्रेशन वाला मामला है या फिर जो कम नंबर वाला मामला है, उसमें वेटिंग सूची के लिए भी वो लोग सोच रहे हैं कि वेटिंग लिस्ट का भी कंफर्म कर दे आयोग, या जो सीटें बची है तीन सौ इक्यासी उन पर जो है वेटिंग लिस्ट ये लोग जारी कर दें। सीटें बची हैं दूसरे कैटेगरी के तो उन सीटों को बाकी जिस कैटेगरी के अभ्यर्थी बचे हैं उन कैटेगरी के अभ्यर्थियों से समायोजित किया जाए। तो देखते हैं आयोग की तरफ से उस पर क्या डिसीजन लिया जाता है। और प्रोविजनल का और विद हेल्ड को लेकर के भी जल्द नोटिस या जल्द जो आगे की प्रोसेस है वो आयोग की तरफ से शुरू होनी चाहिए। तो जो भी जैसे भी अपडेट प्राप्त होगी आगे की आप सभी को बता दिया जाएगा। एक बार एक देख लेते हैं, स्वास्थ्य विभाग में एक नई भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है, अगर आप एलिजिबल हो तो आप फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लोक सेवा आयोग की तरफ से, यूपीपीएससी की तरफ से 611 पद है मेडिकल ऑफिसर आयुर्वेद के पदों पर भर्ती। इसमें जो है भारतीय चिकित्सा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विश्वविद्यालय से आयुर्वेदिक पद्धति में डिप्लोमा या फिर स्नातकोत्तर डिग्री एवं राज्य के आयुर्वेदिक एलोपैथिक चिकित्सालय या औषधालय में न्यूनतम छः महीने का व्यावसायिक कार्य अनुभव होना चाहिए। स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, इसमें इंटरव्यू होगा, सभी प्रश्न बहुविकल्पी वाले होंगे स्क्रीनिंग में और वन थर्ड का नेगेटिव मार्किंग होगा। इसके बाद इंटरव्यू में जो उपस्थित होंगे जो अभ्यर्थी, उनके जो है सभी मूल प्रमाण पत्रों का सत्यापन किया जाएगा। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है दो सितंबर 2022 है। एक सौ पाँच रुपये का आवेदन शुल्क है। आयु सीमा जो है कम से कम 21, अधिक से अधिक 40 वर्ष, और जो आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी हैं उनको नियमानुसार आयु सीमा में छूट दी जाएगी।